Hello friends, welcome back to the channel. So आज हम करेंगे chapter seven that is centre of gravity. ये चैप्टर बहुत ही इजी है, इसको बस ध्यान से समझना। आपके इंटीग्रेशन का जो कंसेप्ट है अगर वो क्लियर है तो ये चैप्टर बहुत ही आपका ईजी लगेगा आपको। और सिक्स चैप्टर भी मैं आपको जल्दी से कंप्लीट करवा दूँगी। मैं आपको बोला है कि एक वीक के अंदर अंदर हम अपना स्टैटिक्स का सारा सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। देखो Centre Of Gravity क्या होता है, आपको ये तो पता है कि अर्थ जो भी हमारे पार्टिकल्स होते हैं उसको अपने सेंटर की तरफ अट्रैक्ट करती है। हम ग्रेविटेशनल फोर्स पढ़ते आ रहे हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि जो भी अर्थ, अर्थ का जो अर्थ में जितने भी पार्टिकल्स हैं, अर्थ कोई भी बॉडी है, अगर हम ऊपर की तरफ कूदते हैं, अगर हम जंप करते हैं तो हम नीचे वापस आ जाते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि अर्थ हर एक चीज़ को अपने सेंटर की तरफ अट्रैक्ट करती है। अगर ये पेन है तो ये भी क्या है, नीचे की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है और ये ऐसे तभी नीचे की तरफ गिरता है। अभी ऊपर की तरफ क्यों नहीं गिरा, नीचे की तरफ क्यों, नीचे की तरफ ही क्यों गिरा? क्योंकि earth attract every particle towards the centre. तो ये हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं। अब हम बात करते हैं कि Centre Of Gravity या सेंटर ऑफ मास क्या होता है। देखो कोई भी पार्टिकल होता है तो उसमें एक ऐसा पॉइंट ज़रूर होता है कि जहाँ पे उसका सेंटर ऑफ मास होता है। सपोज़ ये किट है, तो इस किट में अगर मैं इसको ऐसे होल्ड करने की कोशिश करना चाहूँ, अगर ऐसे करना चाहूँ तो ये होल्ड नहीं हो रही, इसका मतलब यहाँ पे इसका सेंटर ऑफ मास नहीं है। अगर मैं इसको ऐसे होल्ड करना चाहूँ तो भी नहीं हो रही। बट एक पॉइंट इस किट पे ऐसा ज़रूर होगा जहाँ पे इसका सारा मास कंसनट्रेटेड होगा और जहाँ पे जिस पॉइंट पे क्या होगा, नहीं गिरेगी। जिस पॉइंट पे ये किट बैलेंस हो जाएगी और नहीं गिरेगी तो उस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, सेंटर ऑफ मास। क्या बोलेंगे, सेंटर ऑफ मास। ठीक है, समझ आ गया। अब देखो कुछ बॉडीज अगर अर्थ के सरफेस से ही बाहर हैं, अब ग्रेविटेशनल फोर्स का इफेक्ट तो सिर्फ अर्थ में ही लगेगा ना, बट अगर कुछ बॉडी अर्थ की सरफेस से ही बाहर है तो वहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स ज़ीरो हो जाएगा। और उन केसेस में हम क्या करते हैं कि इमेजनरी सिस्टम अपनी तरफ से मान लेते हैं पैरेलल फोर्सेस का। ठीक है, तो यहाँ पे यही लिख रखा है, if the body with small enough the line joining its particle to the centre of earth are almost parallel. अगर बॉडी इतनी छोटी हो, भी बॉडी बहुत ही, अगर बॉडी इतनी छोटी है, इतनी छोटी है कि उसकी जो, उसकी जो लाइन ज्वाइन कर रही है अर्थ में, देखो अगर ये अर्थ है, अगर ये बॉडी है, अगर ये इतनी छोटी है कि इसके पार्टिकल्स क्या है, पैरेलल है, अगर इसके पार्टिकल्स पैरेलल हैं तो ऐसे केस में जो Centre Of Gravity होती है वो क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। The resultant of these parallel forces through which the weight always possesses for the always position of the body is called the Centre Of Gravity. ठीक है, तो Centre Of Gravity क्या होती है कि जहाँ पे आपकी बॉडी का मास सारा कंसनट्रेटेड है वो हमारा सेंटर ऑफ मास पॉइंट होगा और वही हमारा पॉइंट क्या हो जाता है, Centre Of Gravity. ठीक है, अब जो 7.1 है इसमें आपको कुछ आर्टिकल्स मिलेंगे और यही सेम आर्टिकल्स आपको 7.2 में मिलेंगे।
तो इसको इन आर्टिकल्स को जो करने का ढंग से जो मेथड है वो सेवन पॉइंट टू में दिया हुआ है दैट इज़ इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन के मेथड से हम क्या करेंगे? हम ये पता करेंगे कि यूनिफॉर्म लैमिना है, उसकी Centre Of Gravity क्या है, एक ट्रायंगुलर लैमिना है, उसकी Centre Of Gravity क्या है, एक यूनिफॉर्म रोड है, उसकी Centre Of Gravity क्या है। तो सेवन पॉइंट वन में क्या किया हुआ है, सिर्फ आपको समझा रखा है, बट अगर हमें इसको सॉल्व करना चाहिए तो हम इसको सेवन पॉइंट टू से करेंगे। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी सेवन पॉइंट वन के आप क्वेश्चन और एग्जाम्पल्स देख सकते हैं। सेवन पॉइंट वन में से क्वेश्चन और एग्जाम्पल नहीं आते। देखो आप कोई भी एग्जाम्पल देख लेना, कोई भी क्वेश्चन देख लेना, मिनिमम बहुत ही zero percent, zero point one percent chances होते हैं कि सेवन पॉइंट वन से क्वेश्चन आए। जो इसकी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है ना इस चैप्टर की, वो सेवन पॉइंट टू ही है। तो मैं यही चाहूँगी कि मैं आपको सेवन पॉइंट टू ही करवाऊँ। एग्जाम के पॉइंट ऑफ से वही इंपॉर्टेंट है, वहाँ से क्वेश्चन ज़रूर आएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं सेवन पॉइंट वन करवाऊँ तो मुझे बता देना, मैं करवा दूँगी, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है करवाने में, ठीक है। तो अब देखो इसमें क्या है, वैसे मैं आपको बता देती हूँ वेरी ऑरली कि ये सिस्टम है, सिस्टम में बहुत सारे पार्टिकल्स होंगे, हर एक पार्टिकल का अपना अपना मास होगा। सपोज फर्स्ट पार्टिकल का मास एम वन है, सेकंड पार्टिकल का मास एम टू है, थर्ड पार्टिकल का मास एम थ्री है। ऐसे ही हमारे सिस्टम में बहुत सारे पार्टिकल्स होंगे। सपोज एक कोऑर्डिनेट सिस्टम है, इसमें बहुत सारे क्या है, पार्टिकल्स हैं। तो इसका मास एम वन, इसका मास एम टू, इसका मास एम थ्री, और इनकी कुछ पोजीशन भी होगी। किसी की पोजीशन यहाँ से एक्स वन, सेकंड वाले की यहाँ से एक्स टू, ऐसे करते करते जो लास्ट पार्टिकल होगा एन, उसका मास हो जाएगा एम एन और उसकी पोजीशन क्या हो जाएगी एक्स एन, ठीक है। तो अब हमने क्या किया, हमने मान लिया, लेट कर लिया कि जो एक्स बार है वो क्या है, Centre Of Gravity of the system from O, कि ओ पॉइंट से Centre Of Gravity पूरे सिस्टम की वो क्या है, एक्स बार है। तो देखो वेट क्या होगा, mass into G, M one G one, M one G. अब जी जो होता है वो सबके लिए सेम रहता है, तो इसलिए जी सबके लिए सेम रहेगा। तो वेट क्या होगा पार्टिकल का, मास इंटू ये क्या होती है आपकी acceleration due to gravity, M one G M two G upon M N G N. तो यहाँ पे क्या किया हुआ है इसको देखो, ये बता रखा है कि एक्स बार आप कैसे निकाल सकते हो, एक्स बार हम कैसे निकाल सकते हैं, M one G X one plus M two G X two upon M M three G X three upon M N G X N. ऐसे ही नीचे क्या हो जाएगा, M one G plus M two G plus upon M N G. तो इसका फॉर्मूला, जनरल फॉर्मूला की अगर मैं बात करूँ तो वो क्या होता है, अगर आपको एक्स बार निकालना है तो जे की वैल्यू वेरी करेगी one to N, M J X J upon summation J की value I to N M G, ठीक है। और ये फॉर्मूला यहाँ पे आपको लिख के बताया हुआ है। ये क्या है, ये तो आपके लिए किस किसमें था, जब पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में सारे के सारे, बट अगर पार्टिकल प्लेन में लाई कर रहे हैं, अगर पार्टिकल, ये तो प्लेन में मैंने आपको प्लेन का बताया, अगर एक ये, ये जो था आर्टिकल ये लाइन के लिए था कि एक सारे के सारे पार्टिकल एक लाइन में एक्ट कर रहे हैं, बट अगर प्लेन में एक्ट कर रहे हैं तो प्लेन में एक्ट करेंगे तो उसका फॉर्मूला ये बन जाएगा।
तो जो 7.2 में है वो इंटीग्रेशन मेथड है, यहाँ पे सिंपल मेथड दे रखा है। मैं आपको सिर्फ बता रही हूँ, मैंने सीधा 7.2 इसलिए नहीं स्टार्ट करवाई, फिर आप ऐसे सोचते कि मैंने ये स्किप करवा दिया, तो मैं इसलिए आपको बता रही हूँ कि मैं क्यों नहीं करवा रही। ये सारे आर्टिकल देखो, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, Centre Of Gravity of uniform rod, Centre Of Gravity of thin uniform lamina in the form of parallelogram, Centre Of Gravity of thin triangular lamina, ये सब है ना। अब देखो 7.2 में यही आर्टिकल्स हैं, बस वो इंटीग्रेशन मेथड से हैं। Uniform rod, triangular lamina, parallelogram lamina, और भी बहुत सारे मिलेंगे इसमें, टेट्राहेड्रन, सर्कुलर वायर, ठीक है। तो हम 7.2 को ही करेंगे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। ये सिर्फ आपको बताने के लिए था। अब देखो इसमें क्या है 7.2 में, इसमें हम Centre Of Gravity find out करेंगे इंटीग्रेशन मेथड से। किससे करेंगे? इंटीग्रेशन मेथड से। तो देखिए उसके लिए फॉर्मूला क्या है, उसके लिए फॉर्मूला ये है कि हमने जो हमारे पार्टिकल्स थे उनका मास क्या लेट कर लिया, M one, M two, M three upon M N, और उनका डिस्टेंस, अगर, अगर एक्स वाई कोऑर्डिनेट में पार्टिकल्स हैं तो उनका डिस्टेंस क्या होगा, X one Y one, X two Y two, X three Y three upon X N Y N. तो हमने लेट कर लिया कि जो एक्स बार है वो क्या है, Centre Of Gravity of the system for X coordinate, और वाई बार क्या है फॉर वाई कोऑर्डिनेट। तो उसका फॉर्मूला ये अभी हमने पढ़ा, समेशन वाले मेथड से पढ़ा, बट अब इसको मैं क्या करना चाहती हूँ, इसको मैं, अ, इंटीग्रेशन में रिड्यूस करना चाहती हूँ। तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, देखो, but in the case of continuous distribution of matter as in the case of rigid body, we may consider the body to be divided into large number of small elements. अब ये तो क्या था, ये तो इंडिविजुअल के लिए था कि एक्स बार के लिए, वाई बार के लिए, बट अगर हमारे पास रिजिड बॉडी है, अब वो बहुत बड़ी बॉडी है, तो हम क्या करते हैं, उसको स्मॉल स्मॉल पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। स्मॉल स्मॉल पार्ट में डिवाइड करने का मतलब क्या है कि जो ये एक्स बार है और वाई बार है, इसके भी हम छोटे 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 डिवीजन कर देंगे। Then the Centre Of Gravity at the point x bar y bar when the number of subdivision is increased infinitely so that each element of masses tends to zero. Under these conditions we have from the definite. ये क्या कह रहे हैं, ये ऐसे कह रहे हैं कि आपने इतने स्मॉल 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 उसके डिवीजन कर दिए कि जो मास था वो ज़ीरो को टेंड हो गया, मतलब अप्रोक्सीमेटली वो ज़ीरो हो गया। अगर वो अप्रोक्सीमेटली ज़ीरो हो जाएगा तो ये फॉर्मूले हैं ना आपके, ये किसमें कन्वर्ट हो जाएँगे, इसमें कन्वर्ट हो जाएँगे, ये इसमें कन्वर्ट हो जाएँगे। एक्स बार बन जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ एक्स। हमने क्या कहा कि मास बहुत छोटा, हमने ज़ीरो को टेंड करा दिया, that means D M. D M क्या है, मास ऑफ एलिमेंट। यहाँ पे वाई बार का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, इंटीग्रेशन लिमिट्स। अब ये जो लिमिट्स होती हैं वो डिपेंड करती है हमारे आर्टिकल पे, हमारे क्वेश्चंस पे। यहाँ पे क्या आएँगी, लिमिट्स आएँगी, वो कैसे आएँगी मैं आपको अभी आगे बताऊँगी। अभी के लिए बस आपको ये पता होना चाहिए कि एक्स बार क्या होता है, इंटीग्रेशन एक्स डी एम। यहाँ पे डी एम क्या है, mass of element upon integration of D M. Y bar अगर निकालना है तो integration of Y D M upon D M. ठीक है, क्लियर है, इतनी बात समझ में आ गई। अब देखो इसमें कुछ फॉर्मूलेज होते हैं जनरल, देखो ये ये आपको लर्न होने चाहिए। मैं आपको पहले ये बता देती हूँ कि आपको क्या क्या इसके चैप्टर के अंदर लर्न करना है। इस चैप्टर में क्या क्या लर्न करना है, तो ये एक्स बार वाई बार का फॉर्मूला और क्या लर्न करना है। अगर क्वेश्चन में कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स हैं, एक्स वाई जेड की फॉर्म में अगर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स हैं तो जो डी एस होगा, डी एस यानी देखो यहाँ पे जो हम ये ले रहे हैं ना, वो डी एस इसके लिए क्या होगा, ये होगा। अब इसका फॉर्मूला आपको लर्न करना पड़ेगा कि डी एस क्या होगा, one plus d y upon d x का स्क्वायर और इसका इंटी उसकी अंडर रूट। अगर पोलर कोऑर्डिनेट्स हैं आर और थीटा की फॉर्म में अगर गिवन है क्वेश्चन में, तो उसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, r square plus d r by d theta का whole square under the root d theta. अगर पैरामेट्रिक इक्वेशंस आपको लेट करनी पड़ी हैं तो एक्स अगर वाई अगर आपने दो पैरामेट्रिक इक्वेशंस लेट करी हैं तो उसके लिए जो डी एस होगा यानी कि आर्क लेंथ जो होगी वो ये होगी। अगर centre of gravity over solid of revolution about this, ये आपका जनरली इसमें यूज़ नहीं होगा, इस वाले में नहीं यूज़ होगा। अगर होगा तो मैं बता दूंगी, बट जो मेन फॉर्मूले हैं वो ये तीन ही हैं। तो ये तीन फॉर्मूले आप लर्न कर लेना। लर्न क्या करना है कि अगर हमें कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में पूछा गया है तो हम डी एस की ये वैल्यू रखेंगे, अगर पोलर कोऑर्डिनेट्स में है तो डी एस की ये वैल्यू रखेंगे, और अगर पैरामेट्रिक इक्वेशंस की फॉर्म में है तो डी एस की वैल्यू ये रखेंगे। बस ये था जो लर्निंग का पार्ट था। अब हम समझते हैं कि इसमें करना क्या है हमें। देखो हमें निकालनी है centre of gravity of a thin uniform rod. हमें पता है, हमें ओरली पता है ये बात कि जो भी यूनिफॉर्म सब्सटेंस होते हैं उनकी जो Centre Of Gravity होती है बिल्कुल उसके मिड में लाई करती है। कहाँ पे लाई करती है? बिल्कुल मिडल में लाई करती है। तो अब हमें ये चीज़ प्रूव करनी है, हम ये चीज़ शो करेंगे कि वो कैसे लाई करती है मिडल में। तो देखो मैंने एक रॉड कंसिडर कर ली ए बी, और इसको ये चीज़ प्रूव करने के लिए मैंने एक पॉइंट ले लिया इस पर पी। क्या ले लिया मैंने? एक पॉइंट पी। अब वो पॉइंट पी ए से कितनी डिस्टेंस पर है? एक्स डिस्टेंस पर है। कितने डिस्टेंस पर है? एक्स। मैंने पूरी जो ए बी है उसकी लेंथ तो लेट कर ली ए, और मैंने एक पॉइंट लेट कर लिया पी जिसकी जो डिस्टेंस है ए से कितनी है? एक्स, और उसका मास कितना है? एम। ठीक है, अब देखो क्या मैंने एक और पॉइंट लेट कर लिया क्यू जो कि बिल्कुल पी के बिल्कुल पास है। देखो ये सिचुएशन कैसे है कि ये आपके पास एक यूनिफॉर्म रॉड है ए बी जिसकी लेंथ है ए। आपने इसको प्रूव करने के लिए एक पॉइंट ले लिया पी जो कि ए से कितने डिस्टेंस पर है? एक्स डिस्टेंस पर है, और इसके बिल्कुल पास एक पॉइंट ले लिया क्यू। इन दोनों का डिस्टेंस इतना कम है कि हम उसको क्या डिनोट करेंगे? डेल्टा एक्स। क्या डिनोट करेंगे? डेल्टा एक्स, कि ये बहुत पास पास है, इनका दोनों का डिस्टेंस जो है वो क्या है? डेल्टा एक्स। तो अगर ये डेल्टा एक्स है, ये एक्स है, तो ए से लेकर क्यू तक की डिस्टेंस क्या बन जाएगी? X plus delta x. Clear है इतनी बात? ये क्या बन जाएगी? एक्स प्लस डेल्टा एक्स। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। Let A B is equals to A be a thin rod and M its mass per unit length. M क्या है यहाँ पे देखो, ये एम क्या है?
मास अपॉन लेंथ क्या है? Mass upon length. Let P be a point in the rod at a distance x from A. आपने P एक पॉइंट लेट कर लिया जो कि A से x distance पर है। आपने एक Q point ले लिया जो कि P के पास में है और इस तरह से लिया कि PQ की जो डिस्टेंस है वो डेल्टा x है और इसकी डिस्टेंस डेल्टा x होने की वजह से x plus delta x that is A Q कितना बन गया आपका x plus delta x. Clear है इतनी बात? अब जो m है, जो m है वो क्या है? मास पर यूनिट लेंथ। तो अगर मुझे मास निकालना हो, मास, तो वो क्या बन जाएगा? M इंटू लेंथ बन जाएगा ना। समझ आई ये बात? अगर मुझे, अगर मैं मास को m, स्मॉल m को मास पर यूनिट लेंथ ले रही हूँ तो मुझे मास निकालना है तो मास क्या बन जाएगा? M इंटू लेंथ बन जाएगा। तो पी क्यू का मुझे मास निकालना है तो पी क्यू का मास क्या हो जाएगा? Mass of P Q is equals to M into length of P Q. और पी क्यू की लेंथ कितनी है, इनके बीच का डिस्टेंस कितना है? डेल्टा एक्स। तो मास ऑफ एलिमेंट क्या बन जाएगा? तो समझ आ गया आपको कि हमने मास कैसे निकाला, mass of element P Q कैसे निकलेगा? M into length of P Q. यहाँ पे पी क्यू की लेंथ कितनी है? डेल्टा एक्स। तो मास क्या बन जाएगा? M into delta x. Clear है? अब वैल्यूज आ गई, अब हम इसको पुट कर सकते हैं हमारे फॉर्मूला में। हमने मान लिया कि जो Centre Of Gravity है वो ए पॉइंट से कितने डिस्टेंस पर है? एक्स बार डिस्टेंस पर है। तो एक्स बार को मैं कैसे निकालूंगी? हमने अभी हमने फॉर्मूला देखा था, वो फॉर्मूला क्या था? इंटीग्रेशन एक्स डी एम। अब डी एम क्या है? डी एम यही तो है मास ऑफ एलिमेंट। यहाँ पे हमने क्या लिखा था? D M is equals to mass of element. तो ये डी एम की वैल्यू तो है, तो एक्स इंटू डी एम की वैल्यू पुट कर दो, एम इंटू, ये आपकी मर्जी है कि आप इसको डेल्टा एक्स लिखो ऐसे या फिर आप इसको डी एक्स लिखो। डेल्टा और डी दोनों का ही मतलब क्या होता है कि दोनों, ये इन दोनों का मतलब क्या होता है कि स्मॉल वैल्यूज कि आप इसको यूज कर रहे हो। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना कि यहाँ डेल्टा लिखा है यहाँ डी लिखा है, आप इसको डी भी लिख सकते हो, आप इसको डेल्टा भी लिख सकते हो, आपकी मर्जी है वो, ठीक है। अब लिमिट क्या लेंगे? लिमिट देखो, मैंने ए की, ए से बी तक की लेंथ को क्या माना था? ए माना था। तो लिमिट कहाँ से कहाँ बन जाएगी? जीरो से लेके मैक्सिमम लेंथ कितनी हो सकती है इसकी? ए तक हो सकती है। तो limit integration limit zero to A x D M की वैल्यू हमने पुट कर दी, that is M D x upon integration, यहाँ पे भी लिमिट्स हमारी यही रहेंगी जीरो से ए अपॉन यहाँ पे क्या होता है? डी एम होता है। तो डी एम की वैल्यू क्या है? एम डेल्टा एक्स, ठीक है। अब एम कांस्टेंट है तो आप एम को बाहर ले लो और अंदर क्या बच जाएगा आपके पास? Integration limit zero to A x d x upon यहाँ पे एम को बाहर ले लो, integration zero to A d x, M से एम कट हो जाएगा, एक्स डी एक्स बचेगा सिर्फ, यहाँ पे क्या बचेगा? डी एक्स। तो एक्स का इंटीग्रेशन क्या बन जाएगा? एक्स स्क्वायर बाई टू, और यहाँ पे डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या बन जाएगा? एक्स, और लिमिट कहाँ से कहाँ तक है? जीरो से ए, जीरो से ए। तो जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ क्या पुट कर दो? ए। तो ये क्या बन जाएगा? ए स्क्वायर बाई टू, और ये क्या बन जाएगा? ए।
ये देखो कैसे हम सॉल्व करते हैं इसको। ये क्या बन गया, x square by two, limit कहाँ से कहाँ तक, ज़ीरो से लेके ए तक, और नीचे क्या है एक्स, और लिमिट कहाँ से कहाँ तक है, ज़ीरो से ज़ीरो से लेके ए तक। तो जहाँ जहाँ एक्स है upper limit minus lower limit, जहाँ एक्स है वहाँ ए पुट करो, A square by two minus जहाँ एक्स है वहाँ ज़ीरो पुट करो, zero into square by two, नीचे भी जहाँ एक्स है वहाँ ए पुट करो, माइनस जहाँ एक्स है वहाँ ज़ीरो पुट करो। फॉर्मूला पता होगा ना आपको, upper limit minus lower limit होता है। यहाँ पे अपर लिमिट क्या है ए और लोअर लिमिट क्या है ज़ीरो। तो ये क्या बन गया ए स्क्वायर बाई टू, ये तो खत्म ही हो गया, और ये क्या बन गया ए, तो ये क्या आ गया आपके पास A square by two A, A से ए कट जाएगा तो आंसर क्या आ गया ए बाई टू। अब देखो ए बाई टू का मतलब क्या है, ए बाई टू हमने ए बी की लेंथ क्या लेट की थी ए, और ये एक्स बार यानी कि हमने Centre Of Gravity का पॉइंट एक्स बार माना था, तो उस एक्स बार की वैल्यू क्या आ गई A by two. A by two का मतलब क्या है कि इस लेंथ का हाफ। तो हमें यही तो शो करना था कि जो Centre Of Gravity हमें बताना था ना कहाँ लाई करती है, तो हमें पता चल गया कि Centre Of Gravity कहाँ लाई करती है, बिल्कुल उसके मिडल पॉइंट पे। तो ये बात हमें पता थी, हमने इसको प्रूव भी कर दिया। बिल्कुल ईजी है ये आर्टिकल, और देखो ये आया भी हुआ है, आते हैं ये आर्टिकल्स, और देखो कितना ईजी है ये। हमने क्या किया, एक रॉड कंसिडर कर ली, उसकी लेंथ ए ले ली, एक पॉइंट ले लिया पी जिसका डिस्टेंस ए से एक्स था, उसके बिल्कुल पास में एक पॉइंट ले लिया क्यू जो पी से डेल्टा एक्स के डिस्टेंस पे था। ए की ए क्यू की लेंथ क्या बन गई, एक्स प्लस डेल्टा एक्स बन गई। और ये फॉर्मूला पता था, इस फॉर्मूले में वैल्यू को पुट कर दिया, इंटीग्रेशन कर दिया, आंसर आ गया। था ना बिल्कुल ईजी। अब हम करते हैं ट्रायंगुलर लैमिना के लिए। ट्रायंगुलर लैमिना के लिए देखो क्या किया हमने, एक ए बी सी ट्रायंगल हमने ड्रॉ कर ली, ए बी सी ट्रायंगल हमने ड्रॉ कर ली। अब जैसे हमने इसमें पी क्यू को लिया, एक पी क्यू को हमने स्ट्रिप ली, वैसे अब हम क्या करेंगे, इसमें भी हमें स्ट्रिप लेनी पड़ेगी एक। तो सबसे पहले तो आपने A B C triangle draw करी और उसके ऊपर एक ए डी मीडियन ड्रॉ करी, ठीक है। ए डी क्या है, इसकी मीडियन है, और इस ए डी की जो लेंथ है वो क्या है, एल। ए डी की लेंथ आपने लेट कर ली एल, ठीक है। अब बी सी की लेंथ आपने लेट कर ली ए, बी सी की लेंथ क्या लेट कर ली, B C is equals to A. अब क्या करा आपने, एक स्ट्रिप कंसिडर कर ली यहाँ पे, आपकी मर्जी, आप यहाँ पे भी कर सकते हो, यहाँ पे भी कर सकते हो। ये स्ट्रिप कंसिडर कर ली, इसकी जो वैल्यू है वो क्या है, पी से लेके क्यू तक। क्या वैल्यू है इसकी, पी से लेके क्यू तक, और इस पॉइंट को नाम दे दिया एल, ठीक है। अब देखो, let A D is equals to L be the length of median to the base BC of triangle ABC. Also let BC is equals to A. Consider a strip PQ parallel to the base BC as horizontal. ये जो PQ line है, ये स्ट्रिप है जो किसके पैरेलल है, BC के पैरेलल है, हमें देखने से भी पता चल रहा है। अब देखो जो हमने AD से लेके लेंथ ली है वो ली है स्मॉल एल। अब A से लेके L तक की लेंथ को हम क्या कंसिडर कर रहे हैं, स्मॉल एक्स, और और इसकी जो इसकी जो थिकनेस है पी क्यू की थिकनेस है वो क्या कंसिडर कर रहे हैं? डेल्टा एक्स और you can say D x तो जो ये ए से लेके डी तक की लेंथ है वो तो है एल ए से लेके एल तक की लेंथ है वो है एक्स तो ये लेंथ क्या बन गई? एल माइनस एक्स ठीक है, समझ आ गई इतनी बात? अब आपको देखने से पता चल रहा है कि जो ए पी क्यू ट्रायंगल है और जो ए बी सी ट्रायंगल है, ये दोनों सिमिलर है। आपको पता है कि जब ट्रायंगल सिमिलर होती हैं तो हम प्रॉपर्टी लगा सकते हैं कि इस ट्रायंगल का बेस अपॉन इस ट्रायंगल का बेस इस ट्रायंगल की हाइट अपॉन दिस ट्रायंगल की हाइट इक्वल होंगी। तो इस ट्रायंगल का बेस मैंने ले लिया पी क्यू इसका बेस पी क्यू तो है। और इस पूरी ट्रायंगल का बेस क्या है? बी सी तो P Q upon B C is equals to किसके इक्वल होगा? A L upon A D अगर यहाँ हाइट ले रहे हैं तो इसकी भी हाइट लेनी पड़ेगी, इसका बेस ले रहे हैं तो इसका भी बेस लेना पड़ेगा। तो इसकी तो हाइट क्या है? ये ए एल और इसकी क्या है? ए डी ठीक है, समझ आ गई इतनी बात? अब हमने क्या किया? पी क्यू की वैल्यू निकाल दी यहाँ से। पी क्यू क्या बन जाएगा? B C into A L देखो पी क्यू क्या बनेगा? पी क्यू बनेगा B C into A L upon A D अब बी सी को क्या लेट किया था? स्मॉल ए ए एल को क्या लेट किया था? एक्स अपॉन ए डी को क्या लेट किया था? एल तो पी क्यू की वैल्यू क्या आ गई? ए एक्स अपॉन एल क्या आ गई? ए एक्स अपॉन एल तो अब हम क्या करेंगे? अब हम इस पी क्यू का एरिया निकालेंगे। क्या निकालेंगे? एरिया तो मैं मान लेती हूँ कि मैंने स्मॉल एम किसको माना है? मास पर यूनिट एरिया को। तो यहाँ से यहाँ से मुझे तो क्या निकालना मुझे तो एरिया निकालना है तो एरिया क्या बन जाएगा? एरिया क्या बन जाएगा? मास अपॉन एम और यहाँ से अगर मैं मास निकाल लूँ मास तो वो क्या बन जाएगा? मास इंटू एरिया तो यहाँ पे वही सारी चीज़ें निकाल रखी हैं, देखो। Let M be the mass per unit of area of the lamina तो एरिया क्या बन जाएगा? एरिया क्या बन जाएगा? मास अपॉन एम तो मास क्या है? मास क्या है यहाँ से? देखो एरिया की अगर मैं बात करूँ एरिया ऑफ़ पी क्यू तो वो क्या बन जाएगा? पी क्यू का मास देखो एरिया ये निकालने के लिए सबसे पहले निकालो मास। हम सबसे पहले, अभी हमने पिछले आर्टिकल में भी सबसे पहले क्या निकाला था? मास निकाला था ना, सबको भूल जाओ। हम सिर्फ़ इसका क्या निकाल रहे हैं? मास। हमें पता चल गया कि मास यहाँ से क्या होगा? एम इंटू एरिया होगा, ठीक है? किसका मास निकाल रही हूँ मैं? पी क्यू का मास निकाल रही हूँ। तो mass is equals to M into अब इस पी क्यू का एरिया क्या होगा? एरिया क्या होता है? लेंथ इंटू ब्रेथ और यहाँ पे इसकी जो लेंथ है वो भी हमने निकाली थी ना पीछे, क्या निकाली थी? A X by L A X by L और इंटू इसकी जो थिकनेस है वो क्या लेट किए हुए हमने डेल्टा एक्स तो ये क्या बन जाएगा? डेल्टा एक्स तो मास क्या आ गया? M into A X by L into D X अब मुझे क्या निकालना है? एरिया तो एरिया क्या होगा? Mass upon M mass upon M तो इसको एम से डिवाइड कर दो तो एम से एम कट जाएगा तो क्या बचेगा? A X by L into D X तो यही यहाँ पे किया हुआ है, यहाँ पे आपको समझ में नहीं आएगा कैसे किया हुआ मैंने आपको सोल्व करके समझा दिया। पहले मास निकालो, फिर एरिया को क्या करो? मास अपॉन एम तो एम से एम कट जाएगा तो एरिया आ जाएगा ये। समझ आ गया अब कैसे आया ये? अब फिर से अब हमारे पास वैल्यूज आ गई सारी तो हम क्या निकाल सकते हैं? अब हम निकाल सकते हैं इसकी Centre Of Gravity. तो मैंने मान लिया एक्स बार को एक पॉइंट कि वो Centre Of Gravity है फ्रॉम द पॉइंट ए.
तो एक्स बार कैसे निकालूँगी मैं? लिमिट ज़ीरो से लेके, अब देखो, अब इसके अलोंग निकाल रही हूँ ना मैं, मैंने क्या किया, एक पॉइंट लेट किया है Centre Of Gravity का x bar from the A along A D, तो मैंने उस पॉइंट को अलोंग ए डी लिया है, तो मैं लिमिट्स भी तो अलोंग ए डी लूंगी। तो ए डी की लेंथ कितनी है, एल, तो लिमिट्स कहाँ से कहाँ बन जाएगी, जीरो से लेके एल तक बन जाएगी। फॉर्मूला क्या होता है, X into D M, X into D M होता है, तो एक्स डी एम की वैल्यू यहाँ से मास कितना आ गया, D M, M A X, M A X upon L, और एक्स ऑलरेडी होता है और ये डी एक्स, देखो ये होता है ना एक्स इंटू डी एम, तो एक्स तो एज इट इज रखो, और मास की वैल्यू कितनी आई है, डी एम की वैल्यू क्या आई है, M A X upon L into D X, तो वही लिखा हुआ है यहाँ पे A X M upon L D X, ठीक है, क्लियर है। और लिमिट कहाँ से कहाँ तक लगेगी, जीरो से एल तक, क्योंकि ये ए डी के अलोंग है, ओके, ठीक है। तो यहाँ हमने वैल्यू पुट कर दी। अब यहाँ पे नीचे क्या पुट करते हैं, हम नीचे पुट करते हैं डी एम, तो डी एम क्या है, यहाँ से D M mass of the strip तो डी एम है, तो डी एम क्या है, M into A X upon L D X. अब एम हमारा कॉन्स्टेंट है, ए हमारा कॉन्स्टेंट है, क्योंकि ए हमने लेंथ लेट की हुई है, तो एम ए और एल तीनों ही क्या है, ए और एल तो हमारी लेंथ है और एम क्या है, मास है, तो इसको क्या करो, बाहर ले लो, तो ये क्या बन जाएगा, एम को यहाँ से बाहर लो, ए को यहाँ से बाहर लो, एल को यहाँ से बाहर लो, अंदर बचेगा सिर्फ जीरो से लेके एल एक्स डी एक्स। और नीचे की बात करो तो नीचे भी एम को बाहर लो, ए को बाहर लो, एल को बाहर लो, अंदर क्या बचेगा, integration limit zero to L x D x, तो ये कट जाएगा, तो सिर्फ ये बचेगा। अब इसके इंटीग्रेशन क्या होगा, एक्स का एक्स स्क्वायर बाई टू, और इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, यहाँ पे ये एक्स भी तो था, देखो हमने ए एल बाई एम को तो बाहर ले लिया, ये भी तो एक्स है, एक्स इंटू एक्स क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर, इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब बाई थ्री, क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब बाई थ्री, और इसका इंटीग्रेशन क्या बन जाएगा, x square by two. Limits क्या पुट करनी है, जीरो से लेके एल, जीरो से लेके एल, तो इसकी जगह जब एल पुट करोगे क्या बन जाएगा, L cube by three minus zero upon इसके यहाँ पे पुट करोगे क्या बन जाएगा, एल स्क्वायर बाई टू, तो ये क्या बन गया, L cube by three upon L square by two. तो इसको ऊपर ले जाऊँ मैं, L cube by three into two by L square, तो ये, ये कट जाएगा, तो ऊपर क्या बचेगा, टू एल बाई थ्री। तो क्या आ गई हमारी टू एल बाई थ्री। अब एल थी क्या, एल क्या चीज़ लेट की हुई थी, ए डी, तो मैं इसको लिख सकती हूँ two by three into A D. तो इसका मतलब क्या है, देखो हमने एक्स बार क्या पॉइंट लेट किया था, एक्स बार उस पॉइंट को लेट किया था कि वो Centre Of Gravity है from the point A along A D. अब इस एक्स बार की वैल्यू क्या आ रही है, two by three of A D, इसका मतलब ए डी का two third point, A D का टू थर्ड पॉइंट का मतलब क्या है कि जो Centre Of Gravity थी ना, उसने ए, ए डी को किस में डिवाइड कर दिया, टू रेशियो वन में डिवाइड कर दिया। तो इसका मतलब क्या है कि जो जी है वो क्या है, सेंट्रोइड है इस ट्रायंगल का।
जो हमने ये जी पॉइंट लेट किया Centre Of Gravity का, वो क्या है, Centre Of Gravity, मतलब जहाँ पे ट्रायंगल का सेंट्रोइड होता है ना, वहीं पे Centre Of Gravity होती है। समझ आ गई बात? तो ये था आपके दो, ये थे आपके दो आर्टिकल और इस चैप्टर का थोड़ा सा बेसिक। आई थिंक आपको ये चैप्टर थोड़ा सा समझ में आ गया होगा। ये चैप्टर बहुत ही ईजी है और इंटरेस्टिंग भी है करने में, सिर्फ इंटीग्रेशन में इसको सॉल्व करना है और बहुत ईजी चैप्टर है ये। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। बाकी के टॉपिक्स हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। ठीक है, तो see you guys in the next video. Till then bye bye, take care, keep watching, keep studying.